है साथ श्रीकाल जी सारयानू वैसे टासी दोने पंजाब जाथे पंजाब जी बैठें बर हिंदी बॉलना साथी मजबूरी ए क्यूंकर साथी बहुत है वू विजने खुड़ों के प्रेमी हैं, गोड़े के जानकार हैं, गोड़ा पालक हैं, ब्रीडर हैं और जज्ज हैं मगर ये मीडिया में कम नजर आते हैं शायद पहली बार नजर आ रहे हों बिल्कुल जी बिल्कुल जी और मैं लग्की समझता हूं कि आज मैं इनकी इंटर्व्यू कर रहा हूं देखते हैं हम कितने विशे चुन पाएंगे जी आज का वैसे तो बेसिक विशा यह है कि अपने एक बच्छेरे को लांच कर रहे हैं और उसको फोटोग्राफी के लिए यहां लेके आएं और इनके पास जो खुबसूरत बच्छेरा है पहले तो हम उसके बारे में बात करे चुतुँ तसाथ पहले तो आप अपने बच्छेरे के बारे में बताईए जिसका क्या नाम रख़ा है इसका नाम कैस अकाश इसकी जब्यंव साधे तो अभी इसको अभी तीन साल में पूरा अच्छी तरह से तियार करके जी अभी इसको थोड़ा लॉंच कर रहे हैं जितने गोड़ा प्रेमिय उनको आपके चैनल के माधिम से दिखा देंगे हां सब लोगों को आके देखने में समय भी नहीं होता है जी मगर थोड़ा सोशल म में जी तो उसमें इसकी थर्ड प्रीशिन आई थी ठीक है जी तो लेके तो थोड़ा दिखाने के मूड में गए ते फिर मूड बाढ़ गया भी चलो रिंग में डाले इसको जी हां जी क्योंके शो में जो पहले दस घोड़े आते हैं जी वो तो एक पॉइंट के बिल्कुल जी बहुत है जी और इसको आपने मेटिंग स्टार्ट कर दी है जी मेटिंग स्टार्ट कर दी जी इसको ठीक है जी तो इसका महीने दो महीने में इसका रजल्ट भी आजाएग अपने सामने जी और सिंदु साब इसके इलावा भी आपके पास कितने अनीमल्स हैं जी मेरे प एक दिलवाक भाकि गोडियां है और साथ में बचिया ठीक है जी शिद्धू साब आपका शॉक कितने साल पुराना है मेरा शॉकना बच्पन का है मैं नाइंत क्लास में था तो मेरे को गोड़ी का इतना पागलपन था मेरे ताया जी रखते थे मेरे फादर साथ गौवर्मेंट जॉब में थे उस टाम नहीं रखते थे आप उस से में शहर रहते थे गाउं में रहता था लेकिन मैं पढ़ता शेर में था पहले होसल में पढ़ा हूँ जब मैं गर पे आ जाता है तो मेरे ताया जी को और हमारी जो बीच की दवार है वो चार फुटकी थी ठीक है मैं उसके उपर बैठा चार चार गंटे गोड़ी देखते रहता तो मेरी मदर ने मेरे फादर साब को बोला भी अगर इसको इसके बच्चा पागल ना हो जी तो मदर ने आपको पर कंपेल कि आ तो हमने गोड़ी ली जी नाईटि फise HE Lopez आप तो लखी हो के आपको बच्पन में गोड़ी बिल्कुल जी बिल्कुल मेरे मदर मेरे लिए बहुत लगी है फादर भी बहुत लखी है लेकिन क्यूंकि मैंने तो पहले मदर के सामने रखनी है फिर फादर से पूरी तो मैंने उस टाइम 95 में गोडी ली उसके ऊपर खूब राइड की फिर दीरे उसको ब्रीडिंग के लिए भी यूज किया बच्चे भी लिए फिर दीरे एक दो एक दो आते आते जब मैंने ग्रेजेशन पूरी की अधुत के वाध शादी हुग सब्सकित काम भड़ाया तो उसके बाद मेР èm बढ़े अद्व सिंघ मान पिंकु बसाइब सींग के साथ वह में और काफी रखे काफी समय अकटमेया पार जाने के बाद पिर उधर हो तो फिर उसके बाद अभी फारम उदर भी है जी के भी जानवर है और मैंने अपने गाउं में जो गाउं का नाम है लहरा सौंदा डिस्टिक बढ़िंडा पंजामी जी तो दर की यह था तो यह मेरी दीरे दीरे चलती आ रही कहानी जी और इसको थोड़ा जब आपने काम को ब मेरे पास जो रहे हैं मेरे और टिंकुबै साब के पास रहें वो सुंदरी गोडि थी हाँ जी वो बढ़ी है वो उस टाइम की जैनिके 69-70 इंचिस की गोडी थी हाँ जी सबसे बड़ी गोडी ती वो प्योर मारवडी नहीं कह सकते है उसको जानिके सिंदी और मारवडी मिक जी जी तो मैं थोड़ा बता देना चाहूंगा जी साली वाल वाला नुकरा जो है उस घोड़े ने बहुत बड़े हाइट के अगर बच्चे पैदा करने का श्रेज आता तो उस घोड़े को जाता है बिलकुल घोड़ा वो 63 इंच और बहुत खूब सुर्ट गोड़ा भी आ अगरे बहुत बड़े बड़े बच्चे पैदा है एक तो सुन्दरी होगी जी और कुछ आपके बाद लाम का गोड़ा था जी सफेद वह भी बहुत बड़ी हीट का था जी वह शेर खान जी वाले जो गुल जार गोड़ा उसका बच्चा था जी उस टैम हम ज्यादा नुक दो प्रबाद गोड़ा रहा झालि एक झालिए प्रबाद गोड़े ऑर भी एक्छी जो अपरवाथ वाद का तेन आप नहीं रहें उतना नाम नहीं रहा उसके बाद यह बच्चे को त्यार कर रहे हैं। तो गोड़े खुछी तो काफी ऑची रहे हैं। और इसके लावा आपको शोज में जज भी लोगों ने बनाया शोज करानेवाले तोड़ा रिंग के वारे में हम बात करेंगे एक हमेशा ही मैं अस बात को हमेशा अपोस करता हूँ बेशक मैं जग नहीं बंढ मनुजी बात बता क्या जो रिंग में जो जज के रूप में आदमी खड़ा होता है वह एक बहुत ही थैंक लेस्ट बिल्कुल थैंक लेसे ठीका जी आप मेरे दोस्तों अगर आपका भी गोड़ा हारेगा आपको भी एक पॉइंट मेरे उपर होगा नहीं यह नहीं मेरे को और करना चाहिए तो उसके बद में खड़े होते तो कुई भी जज ऐसा नहीं है जो पार्शल जबर देखना दिना जर से देखना और घोड़ा प्रेमी की नजर से देखने में फरक है बिल्कुल जब फरक है क्योंकि अगर आप ए घोड़ा प्रेमी रहो गे तो फिर तो आपको तो दसों को फस्ट प्राइज देना चाहिए और फिर शो कराना ही नी चाहिए अगर उनको आगे पीछे करना है तो नॉमिनल मार्जन पे वह गोड़े आगे पीछे होंगे ही होंगे होंगे देखो जो आपने पहली बोला भी जो पहले दस में यह रिंग में खड़े होते हैं उसमें डिंप्रेंस को ये उसमें बात था अगर अजया अगर पांच में एक में में यह तो 該किक ग। तो जो आदमी कोंगी इणिमल लेके जाता है मैं उसको फस्तव को फजिगरा अच्छा है जो अधो कि अग्या दो के लिए लड़ने थो कि एक तो बाबा जोगा जी अब वो इस दुनिया में नहीं रहे मेरे बड़े प्यारे मितर थे और दूसरे भोलू बाबा अमर्दीब सिंग भोलू बोलू उन्हों ने इतने competition लड़े और उनका गोड़ा एक दिन जोधपुर में जाके चेंपिन हो और जोधपुर में यह लोग यहां पर राजपुतों के विना बना वोड़ों के भाड़ नहीं जीता है देखो जी हम रिंग में कितने रिंग मैं 2016 से जजींग कर रहा हूं आज तक कर किसी भी जो रिंग सभांसर करते हैं जो शो करवाते हैं आज तक कर एक हर एक भी आदमे मेरे को नी बोला बेस मेरे अच्छे विचार निकले गए बुरी है तो मेरे बुरे निकले कुझे भी एक दिन किसी ग्रूप में बात हो रही थे हूं किसी भाई साब ने बोला कि जज बिखते हैं मैंने का हमें दिला दो जज बिखता है मैं दस लाख देता हूं हमारे दिलेर गोड़े को फस्ट करा करें दिखा दो मनुजी वही बात है अगर हम साथ-एक सारे जो जज लोक है उनके साथ जज इए एक भी मेरे को किसी ने यह नहीं बोला वी हम ने इस गोड़े को जड़ा है ठीक है वह एक रिंग में पांच जज होते हैं आपकी मर्जी आपने इस पॉइंट को उसके यह ज तो मुझे हमेशा लगता है कि अगर आप शो का शौक रखते हो तो बड़ा दिल रखके रखो आज आप थर्ड आते हो कभी आप फस्ट होगे मेरे को काफी लोकों के कई वर फोन आता है बाईसा मैंने गोड़ा रिंग में डालना मैं उनको यही बोलता हूं भी आप रिंग में जीतने के लिए बाद में पहले सीखने के लिए पहले आपको बहुत सारे लोग एंजी उनके घोड़े वहां प्रॉपर हैंडल नहीं हो पात अपने गोड़े के नहीं है तो मैं तो सभी आपके चैनल के मादियम से यही कहना चाहता हूं भी अपना जो गोड़ो गड़ा प्रेम है यह बहुत ही अच्छी चीज है यह बगवान का जानवर है गुरू पीरों की यह निशानी है अपने को इसकी सेवा करने का मोका मिला इ फर इतने ऑच्छे तरीक चेशी सीवा करेंगे अपने अच्छा अपना नाम देंगे पैसा देंगे सब कुछ देंगे बिल्कुल तो किसी की किसी के उपर दूशनवाजी लगाने से पहले हम अपने आपको सुधारे और किसी को हम यह न कहने उसने यह सेटिंग अगर तो आपका घोड़ा फस्ट आ गया तो वही जजीज की टीम बेस्ट है और इमानदार है अगर थर्ड फोर्थ आ गया तो आप उसमें चिल करें तब उनको पता चलेगा क्या लोगों की राय उनके साथ मिलती है और बहुत सारे लोग यह भी कहते हैं कि बाहर बैठे लोगों की राय अंदर वालों से ज़ड़ होती है तो हला होता है वो डिफर होगी आप उसको एक स्टेज पर बैठके देख रहे हो जो जज उसको गोडा के सब्सक्राइब हो जो जी उसको जज़ बनके जो डिल्कुल जी वेरी मस्टाइब शाहिए अए व्यवां एक फॉर्ट और यूर नियोगों की शेदीज वेरी मीज़ चालो जी थेंक यू वेरी मस्ट और और यूरा थेंक यू एरी मिल्स एटू साहब आज थेंक झाल झाल